भारतिय जन्ता पार्टी के छेत्री अध्यक्स से सतेंद्र सुसोधियाजे भारतिय जन्ता पार्टी लोगदल के सयुक्त प्रत्यासे इसी माटी के सपोद सी चंदन चौहान जे भारतिय जन्ता पार्टी के जिला के अध्यक्स सी भुपेंद्र चौहान जे विधान परिशा सदस्या स्यासोग कटारिया जे उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री मंडल के मेरे सयोगे अनिल कुमार जे विधान परिशा सदस्या स्यासीमती बंदना बर्मा जे जिला पंचाद अध्यक्स साकेंद्र प्रताब सिंग जे रास्तिय लोगदल के संगठन मंत्री स्यजीत राठी जे नगर पालिका अध्यक्स बिश्नार के अध्यक्स स्रीमती इंद्रा सिंग जे नगर पंचाय जालू के अध्यक्स सिलोकेंद्र चौधरी जे भारती जन्ता पार्टी के लोगसभा के परवारी सुनील भराला जे लोगसभा की संयोजक स्रीमती कमले सेनी जे आज केस कारिक्रम में पस्तित भारती जन्ता पार्टी और रास्तिय लोगदल के सभी पदादिकारी गार्ण भारी संख्या में अपना स्रिवात प्रदान करने के लिए पस्तित सभी बैनों और भाईयों आज भारती जन्ता पार्टी का स्थापना दिवस भी है इस उसर पर भारती जन्ता पार्टी के कोट कोटी कारिकरताओं को बदाई देते वे इस पावन धरा को जो हमारी पौराणिक और एत्यासिक प्रिष्ट भूमी की पावन धरा है इसे नवन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ बैन और भाईयो भारती जन्ता पार्टी और रास्तिय लोगदल मिल करके चिनाव लड़ा रहे हैं और हम लोगों का कड़ बंदन प्रदान मंत्री मोदी जी के संकल्पों को आगे बढ़ाने के लिए तीसरी बार मोदी जी को देश की वागडोर सौप करके विक्सित भारती परिकल्पना को हम साकार कर सके इस दृष्टी से हम सब मिल करके कारे कर रहे हैं आप सब जानते हैं कि पिछले दस वर्स में मोदी जी के नित्रत्यों में बारती जन्ता पार्टी की सरकार ने देश के हित में जो कारिक यह है आज देश और दुनिया में उसका डंका बजरा है यही कारण है कि पहली बार अन्यदाता किसान किसी सरकार के जेंडे का हिस्सा बना है और अन्यदाता किसानों का सरकार के जेंडे का हिस्से में आने का मत्तब था चाइवा प्रदानमंत्री किसान बीमा की योजना हो प्रदानमंत्री किसान सम्मान निदि का लाब आम किसान को प्राप्त होना और इन सब के साथ साथ किसानों के मसीहा चौदरी चरण सिंग्जी को भारत का सरवच नागरिक सम्मान भारत रत्न देकर के हमारे अनदाता किसानों का सम्मान करने का कारे भी मोधी जी ने किया है में और भाइवो, जब सरकार किसी जाती मात और मज़प को नहीं बलकि गाहँ को, गरीब को, किसान को, नौसवान को, मैलाओं को केंगर में रखक करके कारे करती है तब जादी वाद छूड़ जाता है रख संप्र्ताइवाद छूड़ जाता है तब ढुष्की करण की नीदी तरो ली दो जाती हैै। आप एक ही मझार बूस्टा है मंतल है सबका साथ और सब के विकास का करया ज़ें दुनिया की अंदर गूज रहा है क्यों भारत के बाले में पहले 2014 के पहले हस्दधे आज सतका सथ और सबकर कर एसा मंतल बारत के अंदर सुरक्षा किस्तिती बहतर हुई है मोदी जी के प्रवंदन और नित्रित्व का लोहा इस सदी की सबसे बड़ी महामारी के दोरान भी दुनिया ने देखा अभी दो दिन पहले की घटना है ब्रिटेन का सबसे प्रतिष्टित समाचार पत्र है दा गार्डियन और दा गार्डियन ने अपने एक वहां पर एक वहां पर न्यूज चपी है और न्यूज चपी है कि पाकिस्तान के अंदर दो वर्स पहले वहां पर बीस आतंगबादी मारे गए आतंगबाद मरने के पीछे का स्रोट गार्डियन को कहां से प्राप्त हुआ है यहां वह समाचार पत्र ही जाने लेकिन एक बात तैह है कि बैनोर भाईयों भारत का आतंगबाद के प्रती जीरो टॉन लेंस की जो नीती है पुलवामा की घटना के बाद भारत ने जो कहा था प्रदान मंत्री मोदी जी ने जो कहा था कि भारत माता के सपूतों का बिल्दान बिर्थ में नहीं जाएगा और भारत आज दुनिया का वा देश है जो दुस्मन की माद में खुस करके उसे ठिकाना लगाना जानता है और यह कार भारत ने एरिस्टाई के माद्यम से करके दिखाया था आज दुनिया के दर आप देख रहे होंगे तमाम देस भारत क्या अनुसान कर रहे हैं और अनुसान ही नहीं कर रहे हैं बलकि यह भी तैय कर रहा हैं लोगों के लिए अकौतुलारस से एक आश्रे कभी से है भारत की सबसे उबरती दुनिया के अर्थे विविवस्ता में भारत भारत दुनिया के अंदर सबसे दिक रोजगार देने वाला देश फिरी में असी करोड़ लोगों को रासन देने वाला देश साट करोड गरीबों को पाँच लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर देने वाला देश चार लाग गरीबों को फिरी में आवास दिलाने वाला देश दस करोड मैलाओं को फिरी में रिसोई कैस का कनेक्शन देने वाला देश डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का फिरी में कनेक्शन देने वाला देश यह मोदी जी के नित्रतों में केवन भारत में संबव हो पाया है और बहनों और भाईयों आप सब जानते हैं इससे पहले लोग तरसते थे गन्ने का कीमत दस-दस साल लगते थे पांच-पांच साल लगते थे गन्ना किसान गन्ना तो दे देता था लेकिन मुल्य का भुक्तान नहीं वो पाता था किसान को पैसा लेना पड़ता था साकारों से सूद में पैसा लेना पड़ता था हमने सुनिश्चित किया है 120 चीनी मिलों में से 105 चीनी मिले एक सब्ता के अंदर गन्ना मुल्ले का भुक्तान कर रही है जो बाकी 15 हैं इनके भी पेच कसे जा रहे हैं कि हम उसी को चलाने देंगे जो समय पे गन्ना मुल्ले का भुक्तान करेगा जो नहीं करेगा उसका निलाम करके अनदाता किसान को यी फैक्टरी का मालिक बना देंगे बैनोर भाईयो विसनोर में भी विकास हो मात्मा बिदुर की धर्ती भी विकास के साथ जुड़े यह भी NDA की भाजपा की सरकार नहीं किया मात्मा बिदुर के नाम पे मेडिकल कॉलेज हो चाहिए यहां के हाईवे हो आज आप देख रहे होंगे वर्ड क्लास हाईवे हमारे बिशनोर जन्पत में भी बन रहे हैं गंगा मैया यहां की आत्मा है अब गंगा मैया की सुद्धी के ले भी नमामी गंगे जैसी परयोजना यह चल लई है आप याद करिए मैं श्यम बिशनोर में आया था गंगा यात्रा निकालने के ले और बिशनोर से लेकर के बलिया तक हम लोग ने माre गंगा के किनारे किनारे यात्रा निकाल करके व्यापक जन जागर्ण का कारिकरम किया था बैन और भाइओं जैसे देश के अंदर सुरक्षा का बात आण बना लोग इसी उत्तर प्रदेश के लिए कहते थे क्या दंगा मुक्त हो पाएगा आज तो उत्तर प्रदेश में दंगा मुक्त है कोई कोई दंगा नहीं कि सुरक्षा का कोई खत्रा नहीं कि बेटी की सुरक्षा भी और व्यापारी की सुरक्षा भी बेटी की सुरक्षा और व्यापारी की सुरक्षा हर नागरी की सुरक्षा और हमने पै किया है कि कोई सोसता था पांच वर से पहले तक साथ वर से पहले तक कोई कोई सोस्ता था कि कस्मीर में आतंगबाद समाप्त होगा दारा 370 समाप्त होगी लेकिन आज कस्मीर आतंगबाद और उग्रबाद से मुक्त है कोई सोस्ता था पांच वर से पहले कि अयोध्या मैं राम लला का भव्य मंद्र बन पाएगा